Hello students of class 5th. Today we will discuss chapter number 12 Natural Disaster and in this video we will discuss about tidal waves. Tidal waves क्या होती हैं? An unusual rise of water. मतलब क्या होता है कि जो पानी है वो अचानक से उठने लगता है अलोंग द सी शोर, यानी कि, अ, समुद्र के किनारे जो पानी है वो उठने लगता है, कॉज्ड बाय अ स्टॉर्म। और इसका कारण क्या होता है? स्टॉर्म यानी कि तूफान, और a combination of wind and high tide. और ये क्या होता है? एक कॉम्बिनेशन होता है किसका? विंड का यानी कि हवा का, और हाई टाइड यानी कि जो उच्च ज्वार है उसका। तो अब हम डिस्कस करेंगे टाइडल वेव्स के बारे में। Tsunamis are properly known as tidal waves. Tsunami को ही क्या बोला गया है? टाइडल वेव्स बोला गया है, because they look like high tides, क्योंकि ये हाई टाइड्स यानी कि उच्च ज्वार की तरह दिखाई देती हैं। लैंडस्लाइड्स, लैंडस्लाइड्स मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि इसको भूस्खलन बोला जाता है। अंडर सी अर्थक्वेक्स यानी कि जो भूकंप है जो कि समुद्र के नीचे आता है, जिसको हम क्या बोल देते हैं? सुनामी बोल देते हैं। And volcanic eruption, volcanic eruption यानी कि जब कोई भी वॉल्केनो फटता है, एक्सेट्रा कॉज टाइडल वेव्स और सुनामी। इन सभी की वजह से क्या उठती हैं? टाइडल वेव्स, जिसको हम सुनामी बोलते हैं, वो उठ जाती हैं। A large amount of water moves at a great speed in tidal waves. और बहुत बड़ी मात्रा में जो पानी है वो चलता है और बहुत तेज़ गति से, तेज़ गति से चलता है। इसकी जो गति है वो बहुत तेज़ होती है टाइडल वेव्स की। The speed of water may reach up to 800 kilometre. जो पानी की गति है वो कहाँ तक पहुँच जाती है? 800 किलोमीटर पर आवर तक।
When water reaches the land, जब ये पानी ज़मीन तक पहुंचता है with such a great speed, और बहुत अच्छी स्पीड से, बहुत अच्छी गति से जब ये ज़मीन तक पहुंच जाता है, it turns into gigantic waves, तो वो किसमें बदल जाता है? विशाल तरंगों में बदल जाता है। These waves cause great destruction to life and property, और ये जो तरंगे हैं ये भारी मात्रा में विनाश करती हैं ज़िंदगी का और संपत्ति का। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं आप students, destruction caused by tsunami, कि जो सुनामी है उसकी कारण कितनी तबाही हो जाती है, ये आप इस इमेज में देख सकते हैं। In 2004, a tsunami was caused by an earthquake in the Indian Ocean. 2004 में क्या हुआ, एक सुनामी आई जिसके कारण एक अर्थक्वेक, एक भूकंप आया। कहाँ पर? इंडियन ओशियन में, हिंद महासागर में। Almost 2 lakh people died in India, Sri Lanka and Indonesia. ये मान के चलिए कि जो 2 लाख लोगों की जो आबादी थी वो मारी गई इंडिया में, श्रीलंका में और इंडोनेशिया में। अब हम डिस्कस करेंगे फ्लड्स के बारे में। सो फ्लड्स को हम क्या बोलते हैं हिंदी में? बाढ़ बोलते हैं। And this is also a natural calamity. Sometimes when it rains very heavily, कभी-कभी जब बारिश बहुत ज़्यादा हो जाती है, हैवीली का मतलब है टू अ ग्रेट एक्सटेंट, बहुत ज़्यादा हो जाती है, एंड कंटिन्यूअसली, और बहुत लगातार होती रहती है, फॉर सेवरल डेज, बहुत सारे दिनों तक या कुछ दिनों तक। रेन वाटर एक्यूमुलेट्स, तो जो बारिश का पानी है वो इकट्ठा होने लगता है ओवर the land, ज़मीन के ऊपर, एंड रिवर्स ओवरफ्लो, और जो नदियां हैं वो बह निकलती हैं। The water flows to the nearby land, जो पानी है वो पास की ज़मीन पर ज़्यादा बहता है, and results in submerging of the area, और इसका जो परि-, परिणाम होता है वो क्या होता है कि जो क्षेत्र है वो पूरी तरीके से जलमग्न हो जाता है। सबमर्जिंग को हम बोलते हैं जलमग्न होना।
Floods cause huge damage. जो बाढ़ है वो बहुत भारी मात्रा में तबाही करती है, यानी कि, अ, जो बाढ़ है उसके कारण बहुत भारी नुकसान होता है। ड्यू टू वाटर लॉगिंग, जब जो वाटर है वो भरने लगता है तो जो एनिमल्स हैं, जो जानवर हैं जो कि मिट्टी के अंदर रह रहे हैं, जैसे कि स्नेक्स, रैट्स एंड अर्थवॉर्म्स, वो मरने लगते हैं। The crops get damaged, जो फसल है उसको नुकसान पहुंचता है। Causing loss to the farmers, जिसके कारण किसानों का भी नुकसान होता है। The top soil gets washed away, जो ऊपरी मिट्टी है वो वॉश्ड अवे यानी कि वो बह जाती है, जिसके कारण क्या हो जाता है, सॉइल इरोजन हो जाता है। सॉइल इरोजन को हम बोलते हैं भूमि कटाव। Many diseases spread causing damage to the human and cattle lives. बहुत सारी बीमारियाँ फैलने लगती हैं जिसके कारण जो, अ, मानव हैं और जो पशु हैं उनकी ज़िंदगी को नुकसान पहुंचता है। तो यहाँ पर इस इमेज में आपको फ्लड का एक दृश्य दिखाया गया है। फ्लड का मतलब क्या होता है, बाढ़। तो ये देखिए स्टूडेंट्स किस तरीके से बाढ़ में जो पानी है वो लैंड पर पूरी तरीके से भर जाता है। एंड जो आपका फ्लड है that cause huge damage to the crops and also damage human and cattle lives. So this is also a natural calamity. ये भी क्या है, एक प्राकृतिक आपदा ही है। अब आगे बढ़ते हैं।
अब आगे हम डिस्कस करेंगे ड्रॉट के बारे में। ड्रॉट क्या होता है? सूखा। When there is no rain or a very little rain in, in an area for a very long period of time, the condition is called drought. जब कभी बरसात नहीं होती या बहुत कम बरसात होती है किसी भी क्षेत्र में for a long period of time और बड़े लंबे समय से जब बारिश ना हो रही हो या बहुत कम बारिश हो रही हो किसी भी क्षेत्र में, the condition is called drought. तो जो परिस्थिति बनती हैं वो कौन सी बन जाती हैं? ड्रॉट की बन जाती हैं, यानी सूखा पड़ जाता है। Drought results in severe water shortage. जो ड्रॉट है उसका जो परिणाम है वो काफ़ी गंभीर होता है और इसके अंदर पानी की कमी हो जाती है। Water bodies like ponds and lakes dry up. जो वाटर बॉडीज़ हैं जैसे कि तालाब और झीलें, ये सूखने लगती हैं। Huge cracks develop in the soil. जो बड़ी-बड़ी दरारें हैं वो उनका जो विकास है वो मिट्टी के अंदर होने लगता है। क्रॉप्स गेट्स डैमेज्ड। जो फसलें हैं वो डैमेज यानी कि उनको भी नुकसान पहुंचता है। And people do not have food and water. जो लोग हैं उनके पास भोजन और पानी नहीं होता है। The major reason behind occurrence of drought is large scale cutting of trees. जो सबसे मुख्य कारण है ड्रॉट्स के पीछे या इसके ऑकरेंस, ऑकरेंस को हम क्या बोलते हैं? The event that happens. इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो क्या है? Large scale cutting of trees यानी कि डिफॉरेस्टेशन। कि जब आपका डिफॉरेस्टेशन हो जाएगा, जब आप पेड़ों को काटेंगे और जंगलों को साफ करें कर देंगे पेड़ काट के, तो तब ड्रॉट्स की ड्रॉट की जो कंडीशन है वो बनेंगी। For the development of towns and industries. और ये जो आप कटिंग कर रहे हैं ट्रीज़ की या फिर फॉरेस्ट को आप क्लियर कर रहे हैं, तो वो आप अपने डेवलपमेंट के लिए कर रहे हैं। आप क्या करेंगे, उनको कट करके टाउन्स एंड इंडस्ट्रीज़ का क्या करेंगे, डेवलपमेंट करेंगे, अपने कस्बों का, अपने उद्योगों का विकास करेंगे। तो ये एक सबसे बड़ा मुख्य कारण है कि क्या पड़ जाता है, कुछ जगहों पर सूखा पड़ जाता है। तो यहाँ पर ये देखिए इस इमेज में स्टूडेंट्स क्या दे रखा है, ड्रॉट। देखिए किस तरीके से जो ज़मीन है उसमें दरारें पड़ गई हैं। तो इस क्षेत्र में काफ़ी लंबे समय से बारिश नहीं हुई है और बारिश ना होने की वजह से या कम बारिश होने की वजह से यहाँ पर क्या पड़ गया है, सूखा पड़ गया है, ड्रॉट पड़ गया है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे when a natural disaster occurs. जब कोई प्राकृतिक आपदा होती है तब हमें क्या-क्या कदम उठाने चाहिए उसको भी डिस्कस हम करेंगे। Everyone should help during a natural disaster. हर एक किसी को प्राकृतिक आपदा में एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। And the following steps should be taken, और उनको जो कदम हैं वो उठाने चाहिए। सबसे पहला कदम क्या उठाना चाहिए, do not spread rumours, कि अफवाहों को ना फैलाएँ। दूसरा, cooperate and encourage people to face the problems bravely. Cooperate यानी कि सहयोग करें, एनकरेज यानी कि प्रोत्साहित करें लोगों को to face the problem bravely, ताकि जो लोग हैं वो किसी भी मुसीबत को बहादुरी से उसका सामना कर सकें। तीसरा, अरेंज फूड, भोजन की व्यवस्था, कपड़ों की व्यवस्था, पैसे की व्यवस्था। फॉर the agencies, agencies मतलब ऑर्गेनाइजेशन या फिर कोई संगठन, उनके लिए करें जो किसमें शामिल हैं, इन रिलीफ वर्क, जो राहत कार्य में शामिल हैं। तो उन एजेंसीज के लिए भोजन, कपड़े और पैसे की व्यवस्था होनी चाहिए। There are many non government organisations, बहुत सारे क्या होते हैं स्टूडेंट्स, गैर सरकारी संगठन होते हैं, एनजीओज होते हैं जो आगे आते हैं for help during a natural disaster.
मदद करने के लिए ये लोग आगे आते हैं और कब आते हैं? जब भी कोई प्राकृतिक आपदा आती है। Some of these are Red Cross Society, इनमें से जो सबसे पहली एनजीओ है वो कौन सी है? रेड क्रॉस सोसाइटी। दूसरी है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, डब्ल्यू एच ओ के नाम से जानते हैं, and United Nation Children's Fund जिसे हम बोलते हैं यूनिसेफ। तो ये क्या है? तीसरी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो आगे आती है और मदद करती है लोगों की जब भी कोई Natural Disaster आता है। These agencies help affected people by providing medical services. ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये लोगों की मदद करती हैं और उनको चिकित्सा से संबंधित सेवाएँ भी देती हैं। भोजन से संबंधित जितनी भी सेवाएँ हैं वो दी जाती हैं लोगों को, and other important services to them, और अन्य ज़रूरी सेवाएँ भी लोगों को दी जाती हैं। तो I think students ये जो चैप्टर है ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Please like, share and subscribe my video. Thank you. और एक चीज़ और स्टूडेंट्स कि जब भी आप सुबह को उठें तो आप अपने माता-पिता के जो पैर हैं उनको छुएं या अपने से बड़ों के पैर छुएं और अपने से बड़ों की क्या करें, रिस्पेक्ट करें। Thank you. सो, अ, पढ़ाई के साथ-साथ आपको जो मॉरल वैल्यूज़ हैं वो भी पता होनी चाहिए। और ये मेरा कर्तव्य है, ये मेरी ड्यूटी है कि मैं आपको ये चीज़ें भी वीडियोस में बताया करूँ ताकि आप इसको फॉलो करें और अपने जीवन में आगे बढ़ें। So thanks for seeing this video. Please follow the instructions जो मैंने वीडियो के बाद में दिए। ओके।